उत्तर प्रदेश के माध्यमे के स्कूलों में सिक्षकों की कमी को देखते हुए तदर्थ सिक्षकों की नियुक्त की गई और ये सिक्षक लगबग 20 सालों से अलग-अलग स्कूलों में पढ़ा भी रहे हैं लेकिट इन सिक्षकों की परेशानी तब बढ़ गई जब सुप्रेम कोट ने एक आदेश में सरकार को ये आदेश दिया कि बाकिस सिक्षिकों की तरहे तदर्थ सिक्षिकों की भी परिक्षा कराई जाएं और उस परिक्षा में पास होने वालों को ही स्कूल में न्यूक्ति दी जाएं ऐसे में 20 सालों से अलग-अलग स्कूलों में कारिड़ा सिक्षक आज परेशान है इसके लिए बकाइदा तदर्थ सिख्षक संगठन ने मुख्य मंत्री को एक पत्र भी लिखा है जिसमें सिख्षकों ने सरकार से मदद की गुहार लगाई है ऐसे में परताबगड के पटी तहसील के रामदुलारे इंटर कॉलेज में ज्यादा तर सिख्षकों की न्यूकती तदर्थ सिख्षकों के रूप में हुई है जो आज परेशान है कि सुप्रीम कोट के आदेश के बाद उनका और उनके परिवार का क्या होगा झाल झाल प्राइब